दूसरा घिसा टायर लगा कर बस फिर चले अब हमने वक्त पर पन्ना पहुंचने की उमीद छोड़ दी थी पन्ना कभी भी पहुंचने की उमीद छोड़ दी थी पन्ना क्या कहीं भी कभी भी पहुंचने की उमीद छोड़ दी थी लगता था जिन्दगी इसी बस में गुजारनी है और इससे सीधे उस लोग को प्रयान कर जाना है इस प्रिथ्वी पर उसकी कोई मन्जिल नहीं है हमारी बेटा भी तनाव खत्म हो गए हम बड़े इत्मिनान से घर की तरह बैट गए चिन्ता जाती रही हंसी मजाग चालू हो गया तो लेखक कहता है कि बस का दूसरा टायर जो गिसा हुआ दूसरा टायर लगाया जब बस का टायर क्या वतर पंक्चुर हुआ था तब जो दूसरा टायर लगाया था वो भी गिसा हुआ था तो यह देकर लेखक और उसके साथ उन्हें क्या किया पन्ना पहुंचने की जो भी आशा उम्मीद थी उसे उन्होंने छोड़ दिया था और पन्ना ही क्या इस पृत्वी पर किसी भी जगह पर पहुंचने की उम्मीद उन्होंने छोड़ दी थी वो कह रहे थे इस बस की मंजिल तो परलोक महीं है इस पृत्वी पर इसकी कोई मंजिल नहीं है यह सोचकर उन्होंने अपनी जो भी बेता भी थी मतलब उतावलापन था जो भी चिंता थी जो वो सब खत्म हो गए और वो बड़े आराम से घर की तरह बस में बैढ़ गए और अपने दोस्तों से अंसी मजाग चालू हो गया और उन्होंने अपनी सारी जो चिंता थी वो खत्म कर लिए इस प्रकार यह आपका पार्ट खत्म हो गया बस की यात्रा पूरा रिडाउट हो गया है तो इसमें हमने देखा कि बस की यात्रा करते हैं पूरानी बस में और उन्हें क्या-क्या अनुभव होते हैं इस बस में यात्रा करते हुए वो सब हमने इस पार्ट में देखा है तो यह part आपको खुद भी पढ़ना है और work आपको मेंने बताई दिया जो शबदात मेंने board पे करवाय थे वो शबदात आपको अपनी note book में करने है प्लस पार्ट आपके गध्यांशों के रूप में दिया गया है तो इन गध्यांशों के हर एक गध्यांश के आपको बॉक्स में प्रशन ओतर भी दे रखें इसमें से क्यूशन पूछ रखें तो ये भी आपको अच्छे से पढ़ने है ये भी आपका वर्क ये है हर गद्यांश के प्रश्णोतर आपको रीड करने है फिर पूरा चेप्टर आपको रीड करना है और शब्दार्त आपको अपनी नोट बुक में करने है नेक्स्ट दे हम इसके किश्चनाल सब करेंगे